नमस्कार दोस्तों, डेट है आज की 27 जुलाई 2022 और स्वागत है आपका एटोरियल डिस्कशन में। तीन इश्यूज आज हम डिस्कस करेंगे। पहला आर्टिकल हिंदू का, जीडीपी के अल्टरनेटिव्स से संबंधित। दूसरा आर्टिकल इंडियन एक्सप्रेस का, सी राजा मोहन का, चाइना की एग्रेसिवनेस को देखते हुए अब इंडिया और जापान को अपनी न्यूक्लियर पॉलिसी में बदलाव लाना चाहिए। और तीसरा आर्टिकल इंडियन एक्सप्रेस का, राइटर का आरोप है सरकार सिविल सोसाइटी को सप्रेस करने की कोशिश कर रही है। तो तीनों आर्टिकल्स हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। डिस्कशन स्टार्ट करें उससे पहले एथिक्स का एक एग्जाम्पल देखो। ये तस्वीर में जो आप देख रहे हो ना, ये इंडिगो एयरलाइंस के एमडी हैं राहुल भाटिया। ध्यान से देखिए, चाय के साथ कौन सा बिस्किट खा रहे हैं? पार्ले जी। मतलब सिंप्लिसिटी का एक बहुत बढ़िया एग्जाम्पल है। आजकल आप देखते होंगे कि कुछ लोग थोड़ा सा पैसा आया नहीं, लेकिन उनकी एरोगेंस देखिए, बहुत ज़्यादा एरोगेंस बढ़ जाती है कुछ लोगों की लाइफ में। थोड़ा सा कुछ प्राप्त किया, जैसे हम ही हम हैं, हमारे सामने और कुछ नहीं है। और कुछ लोग, मैं आपको पर्सनली बताता हूँ, एक दो बार मैं पार्ले जी का बिस्कुट खा रहा था तो किसी ने तो कुछ कहा मुझे कि ये कुत्ते वाले बिस्कुट हैं। मतलब बहुत बार आपने देखा होगा कि डॉग्स को इस ये बिस्किट्स लोग खिलाते हैं, लेकिन ये कैसा स्टिग्मा अटैच करना। पहली तो बात, जो एनिमल्स हैं वो भी तो जीव हैं ना, ये क्या पर्टिकुलरली बोलना कि कुत्तों वाले बिस्किट्स हैं। और दूसरा, ये किसने कहा कि सिर्फ कुत्ते इस बिस्कुट को खा सकते हैं और कोई नहीं खा सकता। तो मतलब इस प्रकार की जो तस्वीरें हैं ना, वो इंस्पायर करती हैं कि ज़्यादा कुछ सोचना नहीं चाहिए लोग क्या कह रहे हैं। Simple living is best living. चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल देश की इकोनॉमिक सिचुएशन को एसेस करने के लिए जीडीपी के इस्तेमाल से संबंधित हैं। आप जीएस पेपर थ्री के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हैं। क्या कंटेस्ट है? देखो, जो अभी करंट फाइनेंशियल ईयर चल रहा है, अप्रैल मई जून, पहला क्वार्टर पूरा हो चुका है, जुलाई चल रहा है। पहले क्वार्टर में देश की इकोनॉमी ने कैसे परफॉर्म किया, इसका रिजल्ट जल्द ही अब जारी हो सकता है। जैसे ही रिजल्ट जारी होगा, पहले क्वार्टर में देश की इकोनॉमिक सिचुएशन कैसी रही, ग्रोथ रेट कैसी रही, तो राइटर कहते हैं देख लीजिएगा ऐसा होगा, सरकार जहां अपनी चेस्ट थम्पिंग करेगी, मतलब पीठ थपथपाएगी कि देखो इंडिया की इकोनॉमी ने फर्स्ट क्वार्टर में काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया, इंडिया फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी है। दूसरी तरफ विपक्ष भी प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित करके कुछ कमियां निकाल देगा। जीडीपी का मतलब क्या है वैसे?
जीडीपी का मतलब देखो ये है, एक निश्चित टाइम फ्रेम के अंदर, जिसे आमतौर पर एक साल लिया जाता है, एक साल के अंदर एक टेरिटरी में, फॉर एग्जांपल भारत में, जितने भी गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हुए उनकी वैल्यू का सम। तो चार कंपोनेंट्स हैं जीडीपी की डेफिनेशन में, market value, final goods and services जो प्रोड्यूस हुए, विद इन कंट्री प्रोड्यूस हुए यानी निश्चित टेरिटरी में प्रोड्यूस हुए, और सबसे लास्ट में गिवन टाइम पीरियड के अंदर जिसे एक साल लिया जाता है। प्री में भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है जीडीपी के कंपोनेंट्स के बारे में। ये तो चलो बेसिक मैंने आपको बता दिया, आगे बढ़े उससे पहले। इसके बाद राइटर बोलते हैं, देखो एक एवरेज पर्सन जो है ना, मतलब एक कॉमन मैन, क्या उसको जीडीपी के आंकड़ों से कोई लेना देना होता है? कितनी ग्रोथ रेट रही इंडिया की, पॉजिटिव में रही, नेगेटिव में रही, इंडिया की इकोनॉमी श्रिंक की, क्या एक कॉमन मैन इन सब चीजों के बारे में सोचता है? आंसर है नो। कॉमन मैन को सिर्फ एक चीज से लेना देना होता है, उसने कितनी इनकम अर्न की। कॉमन मैन की एक सिंपल डिमांड होती है कि उसके पास जॉब होनी चाहिए, specially high quality formal sector में जॉब होनी चाहिए, ना कि इनफॉर्मल सेक्टर में। क्योंकि फॉर्मल सेक्टर में जो जॉब होती है ना, उसमें आपकी सोशल सिक्योरिटी का ख्याल रखा जाता है और दूसरी काफी सारी फैसिलिटीज मिलती हैं। मतलब पॉइंट आप समझ गए ना, जनता के लिए जीडीपी ग्रोथ देखो तभी मैटर करती है अगर उस जीडीपी ग्रोथ से हाई क्वालिटी की जॉब्स प्रोड्यूस हो और उनका इनकम लेवल इंक्रीज हो। अदरवाइज उनके लिए जीडीपी के जो आंकड़े हैं कुछ मैटर नहीं करते हैं। अब इसके बाद ना आरबीआई की एक रिपोर्ट का जिक्र करते हैं राइटर। रिपोर्ट का नाम है employment in public and organised private sectors. RBI के द्वारा ना यह रिपोर्ट पहले पब्लिश की जाती थी, अब आरबीआई ने इस रिपोर्ट को पब्लिश करना बंद कर दिया है। इस रिपोर्ट के अनुसार 1980 से लेकर 1990 के बीच में अगर देखो देश की जीडीपी ग्रोथ रेट में एक परसेंट का इजाफा हुआ, मान लीजिए पहले तीन परसेंट से ग्रो कर रही थी, चार परसेंट से ग्रो करी, तो एक परसेंट ग्रोथ रेट इंक्रीज होने से दो लाख नई जॉब्स जनरेट हुई फॉर्मल सेक्टर में। एक और एग्जांपल से समझिए, मान लीजिए 1980 से लेकर 1990 के बीच में देश की इकोनॉमी हर एक साल 14 परसेंट की ग्रोथ रेट से ग्रो हुई, तो मतलब हर साल 28 लाख नई फॉर्मल सेक्टर की जॉब्स जनरेट हुई। लेकिन देखो जैसे ही हम आगे बढ़े, अगला दशक 1990 से लेकर 2000 के बीच का, इसमें क्या हुआ, हर एक परसेंट की ग्रोथ रेट से नई जॉब्स जनरेट हुई सिर्फ एक लाख।
और अगले 10 सालों में, यानी 2000 से लेकर 2010 के बीच में, अगर एक परसेंट ग्रोथ रेट इंक्रीज हुई तो नई फॉर्मल सेक्टर में जॉब्स जनरेट हुई सिर्फ़ बावन हज़ार। यहाँ तक आते आते आरबीआई थक गई, आरबीआई ने इस प्रकार का डेटा पब्लिश करना बंद कर दिया। लेकिन देखो, सिंपल अनुमान यह है 2010 से लेकर 2020 के दशक में हर एक परसेंट ग्रोथ रेट के इंक्रीज होने से फॉर्मल सेक्टर में जो जॉब्स जनरेट हुई, वो पचास हज़ार से भी कम हुई। एसेंस आप समझ गए ना? मैं आपको फिर से बता देता हूँ 1980 से लेकर 90 के बीच में अगर मान लीजिए एक परसेंट ग्रोथ रेट इंक्रीज होने से जॉब जनरेट होती थी चार एक्स तो 2010 से लेकर 2020 के बीच में एक परसेंट ग्रोथ रेट इंक्रीज होने से जॉब जनरेट हुई सिर्फ़ एक्स, यानी चार गुना कम। अगर मान लीजिए हम चाहते हैं अब उतनी ही जॉब जनरेट हो जितनी की 1980-90 में जनरेट हो रही थी फॉर्मल सेक्टर में तो हमारी जो ग्रोथ रेट है ना, चार गुना ज़्यादा होनी चाहिए। एक और पॉइंट जो निकलता है, अब देखो फॉर्मल सेक्टर जॉब्स और जीडीपी ग्रोथ के बीच में कोरिलेशन जो है, रिलेशन जो है, काफ़ी कमज़ोर हो चुका है। इसीलिए आम इंसान को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा जीडीपी ग्रो कर रही है या फिर श्रिंक कर रही है, क्योंकि उसको मतलब है सिर्फ़ अपनी जॉब से। एक नोबल लॉरिएट है साइमन कुजनेट्सन। इन्होंने देखो जीडीपी के आइडिया को कंसीव किया था कि जीडीपी का जो इस्तेमाल है किया जा सकता है किसी देश की इकोनॉमिक परफॉर्मेंस को मेजर करने के लिए। इनका कहना है, देखो मैंने ये कभी नहीं कहा कि आप किसी भी देश की इकोनॉमिक सिचुएशन को पूरी तरह से जीडीपी की सहायता से मेजर करो। आज के समय में तो जैसा हो रहा है ना, इवन सोसाइटी की जो वेलबींग है उसका भी पता लगाया जाता है कि उस देश की जीडीपी कैसे ग्रो हो रही है। जबकि देखो सोसाइटल वेलबींग और जीडीपी ग्रोथ का आपस में कुछ लेना देना नहीं है। जैसे सऊदी अरेबिया जैसे देश हैं, यहाँ पे जीडीपी ग्रोथ काफी होती है क्योंकि तेल प्रोड्यूस करते हैं ये लोग, ये देश, लेकिन सोसाइटी की वेलबींग उसके हिसाब से नहीं होती। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ देखो इंडिया में ऐसा हो रहा है, दूसरे देशों में भी। श्रीलंका की बात कर लीजिए, श्रीलंका में अभी मास अपराइजिंग चल रही है, इकोनॉमिक सिचुएशन काफ़ी ख़राब हो चुकी है। हालाँकि देखो इकोनॉमिक सिचुएशन के ख़राब होने के पीछे कुछ इस प्रकार के फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल हैं, जैसे वहाँ पे पॉलिटिशियंस ने इकोनॉमी को मिसमैनेज किया, फ्रीबीज काफ़ी बांटी। लेकिन देखो जब ये सब कुछ चल रहा था, यानी कोविड से पहले, तो श्रीलंका की जो इकोनॉमिक सिचुएशन थी वो उतनी खराब नहीं थी, मतलब ठीक ठाक श्रीलंका की जीडीपी ग्रो कर रही थी। तो कहने का मतलब साफ है, वहाँ पर भी जीडीपी ग्रोथ और इकोनॉमिक प्रोस्पेरिटी के बीच में डिजोनेंस है। हायर जीडीपी ग्रोथ का होना इसका मतलब ये नहीं कि लोग भी अब और ज्यादा प्रोस्पर हो रहे हैं। यही हाल यूएसए का भी है। तो अब ना आवश्यकता है जीडीपी के अल्टरनेटिव की। मैं आपको ना रीजंस समराइज कर देता हूँ। जीडीपी के साथ क्या दिखते हैं। जीडीपी के साथ ये चार और भी दिखते हैं, जैसे सब कुछ मेजर करती है लेकिन इंपैक्ट मेजर नहीं करती। फॉर एग्जाम्पल, हमारे देश में कितने कार प्रोड्यूस हुई, उनकी वैल्यू क्या है, सब कुछ मेजर किया जाएगा, लेकिन इंपैक्ट क्या हुआ उसका, ये चीज मेजर नहीं की जाती। जीडीपी जब हम मेजर करते हैं, इनइक्वालिटीज को कैप्चर नहीं करते कि अमीर और गरीब के बीच की खाई कितनी बड़ी है। इवन प्रोडक्शन से इन्वायरमेंट कितना डिग्रेड हो रहा है, यह भी नहीं मेजर किया जाता जीडीपी कैलकुलेशन में। और सबसे लास्ट में देखो, जीडीपी में ना प्रोडक्शन पे ज्यादा फोकस होता है, लेकिन आज की जो इकोनॉमी है ना, ज्यादा सर्विस बेस्ड इकोनॉमी है, सर्विस सेक्टर पे ज्यादा फोकस होता है आज के समय में। तो जीडीपी का जो कंसेप्ट है ना, पुराना हो चुका है, अब नए अल्टरनेटिव्स की आवश्यकता है। कुछ अल्टरनेटिव्स जैसे देखो, ह्यूमन डेवलपमेंट प्रोडक्ट, ये ना इंडियन एक्सप्रेस में एक आर्टिकल आया था 2021 में, उसमें यह सजेस्ट किया गया था कि जीडीपी के अल्टरनेटिव की आवश्यकता है, ह्यूमन डेवलपमेंट प्रोडक्ट का इस्तेमाल हम कर सकते हैं जीडीपी की जगह। एचडीपी में ना ये सारे पैरामीटर्स भी आएँगे, जैसे फीमेल का लेबर फोर्स में पार्टिसिपेशन रेट क्या है, जेंडर इनकम में कितनी पैरिटी है, स्टंटिंग, कितने बच्चे जिनकी एज पाँच साल से कम है वो स्टंटिंग का शिकार हैं, water quality and availability, quality of polity, polity मतलब कितने विधायक या एमपी ऐसे हैं जिनके खिलाफ केसेस चल रहे हैं, कुछ दूसरे पैरामीटर्स जैसे CO2 emission, internet access, तो इन सब पैरामीटर्स पर आधारित हो एचडीपी और इसका इस्तेमाल किया जाए यह पता लगाने के लिए कि कोई देश कितना ज्यादा समृद्ध है, कितनी ज्यादा प्रॉस्पेरिटी है किसी देश में। जीडीपी की सहायता से आप नहीं पता लगा सकते कि किस देश में इकोनॉमिक सिचुएशन कैसे है। और भी देखो दूसरे इंडिकेटर्स हैं जिनका इस्तेमाल किया जा सकता है, जैसे भूटान का था ना जो काफी फेमस है, जिस पे यूपीएससी ने क्वेश्चन भी पूछा था, ग्रोस नेशनल हैप्पीनेस, इसकी सहायता से मेजर किया जाता है इकोनॉमिक सिचुएशन। इस पर ना यूपीएससी ने 2013 में एक ऐसे पूछा था, मुझे याद है।
और अमर्त्य सेन की एक अप्रोच है, कैपेबिलिटी अप्रोच। इस अप्रोच में ना ये पता लगाया जाता है कि लोग कितना कैपेबल हैं। अमर्त्य सेन कहते हैं बुक्स देने से कुछ नहीं होगा, ये देखिए जिसको आप बुक्स दे रहे हो वो पढ़ भी रहे हैं कि नहीं पढ़ रहे हैं, कैपेबल बनाओ कि वो बुक्स पढ़ सकें। फिर ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है, मल्टी पॉवर्टी इंडेक्स है, इनका भी सहारा लिया जा सकता है। लेकिन जीडीपी आज के समय में सूटेबल नहीं है। जैसे देखो फ्रांस के एक राष्ट्रपति हैं, मतलब पहले थे निकोलस सरकोजी, 2008 में थे। इन्होंने ना कुछ नोबेल पुरस्कार विजेताएँ, विजेताओं को ये काम दिया था, जैसे जोसेफ स्टिग्लिट्स और अमर्त्य सेन। इनको काम दिया था कि ना आप इकोनॉमिक एंड सोशल परफॉर्मेंस को मेजर करने के लिए एक ज़्यादा कॉम्प्रिहेंसिव मेजरमेंट फ्रेमवर्क इस्टेब्लिश कीजिए, जो कि जीडीपी के अल्टरनेटिव के तौर पे काम करें। रिपोर्ट में यह कहा गया, हमें देखो मल्टीपल इंडिकेटर्स का एक डैशबोर्ड बनाना चाहिए। इंडिकेटर्स देखो ये सब हो सकते हैं, जैसे एचडीपी में जो हमने डिस्कस किए, अलग-अलग देश के लिए अलग-अलग यूनिक इंडिकेटर्स भी हो सकते हैं। उस डैशबोर्ड की सहायता से इकोनॉमिक सिचुएशन मेजर की जाए, सोशल परफॉर्मेंस मेजर की जाए, ना कि जीडीपी की सहायता से, जिसका अभी कोरिलेशन नहीं है उस देश में लोग कितने समृद्ध हो रहे हैं इस चीज से। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया। चलते हैं आगे। नेक्स्ट आर्टिकल सी राजा मोहन का इंडियन एक्सप्रेस का। इंडिया और जापान को अपनी न्यूक्लियर पॉलिसी के बारे में एक बार फिर से विचार करना चाहिए। आप जीएस पेपर सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो अभी ना ग्लोबल सिचुएशन चेंज हो रही है, ये आपको भी पता है। चाइना बहुत पावरफुल हो रहा है धीरे-धीरे, और चाइना लगातार कोशिश कर रहा है कि कैसे ना कैसे करके यूएसए को रिप्लेस करके खुद सबसे बड़ी पावर बन जाए वर्ल्ड में। चाइना का ना बहुत सारे देशों के साथ में टेरिटोरियल डिस्प्यूट भी है, इंक्लूडिंग इंडिया और जापान। अब देखो दिक्कत ये है कि चाइना ना अपने न्यूक्लियर पावर को इंक्रीज करता जा रहा है, मतलब और ज़्यादा न्यूक्लियर वेपन्स का निर्माण कर रहा है चाइना। क्या इंडिया और जापान को इससे डरने की आवश्यकता है? देखो अभी तक चाइना के पास थोड़े बहुत न्यूक्लियर वेपन्स थे, न्यूक्लियर बॉम्ब्स थे, तो दोनों देशों को लगता था कोई खास डरने की आवश्यकता है नहीं, क्योंकि इंडिया के पास तो न्यूक्लियर वेपन्स हैं ही। इसके साथ साथ जापान भी यूएस के न्यूक्लियर अम्ब्रेला में आता है। जैसे यूएस के पास वेपन्स है ना, तो जापान भी उसकी छतरी के नीचे है, मतलब अगर जरूरत पड़ी तो यूएसए जापान को न्यूक्लियर वेपन्स प्रोवाइड करेगा, ऐसा प्रोविजन है। लेकिन अब कुछ ऐसा हुआ है, दोनों को ना अपनी न्यूक्लियर पॉलिसी को फिर से रिव्यू करने की आवश्यकता है। क्या हुआ है, चाइना ना अपने न्यूक्लियर आर्सेनल को ना सिर्फ़ मॉडर्नाइज कर रहा है मतलब और ज़्यादा बेहतर न्यूक्लियर वेपन्स का निर्माण कर रहा है, बल्कि एक्सपेंड भी कर रहा है। एक्सपेंड का मतलब अगर पहले 350 वार हेड्स हैं, न्यूक्लियर बॉम्ब्स हैं, तो अब उसका लक्ष्य यह है 2030 आते आते उसके पास में 1000 न्यूक्लियर वार हेड्स होने चाहिए, यानी बॉम्ब होने चाहिए। ये पहला रीजन है जिसकी वजह से इंडिया और जापान को अपनी न्यूक्लियर पॉलिसी को फिर से रिव्यू करने की आवश्यकता है। दूसरी चीज, चाइना के जो राष्ट्रपति हैं ना, शी जिनपिंग, इन्होंने ना काफी मस्कुलर अप्रोच अपनाई है। मस्कुलर मतलब एग्रेसिव अप्रोच अपनाई हुई है टेरिटोरियल डिस्प्यूट्स का समाधान निकालने के लिए। इंडिया के साथ भी, जापान के साथ भी चाइना की टेरिटोरियल डिस्प्यूट है, लेकिन चाइना दोनों के अगेंस्ट काफी एग्रेसिव है। डिप्लोमेसी काफी कोर्सिव है, एग्रेसिव है, काफी इंटेंस स्टेटमेंट्स देखने को मिलती हैं चाइना की तरफ से इंडिया के अगेंस्ट भी और जापान के अगेंस्ट भी। और चाइना ना सलामी स्लाइसिंग टेक्निक का इस्तेमाल कर रहा है, जिसके साथ चाइना का डिस्प्यूट है ना उसकी जमीन हड़पने के लिए। इसमें क्या होता है, जैसे देखो मान लीजिए ये एलएसी है अभी, ये इस साइड चाइना है, इस साइड इंडिया है। अब देखो एकदम से चाइना के ट्रूप्स बहुत आगे आ जाएँगी तो तो फिर जाहिर तौर पर इंडिया विरोध दर्ज करेगा, लेकिन चाइना क्या करेगा, थोड़ा थोड़ा करके आगे आएगी, थोड़ा थोड़ा करके, बिल्कुल दो कदम दो कदम दो कदम आगे, दो कदम आगे, दो कदम आगे, ताकि दो कदम आगे आएगा ना तो इंडिया रिएक्ट भी नहीं करेगा कि अरे क्या थोड़ा सा तो आगे आए हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन देखो थोड़ा थोड़ा करके ना वो इतना आगे आ जाते हैं, तब तक काफी देर हो चुकी होती है। इनकी स्ट्रेटजी वैसे रहती है, अगर आप दो कदम आगे आओगे तो एक कदम पीछे जाओगे, इफेक्टिवली तो एक कदम आगे आ गए ना, समझ गए। मान लीजिए चाइना पांच किलोमीटर आगे आ गई इंडिया की साइड में, इंडिया ने कहा नहीं नहीं आप आगे आ गए, तो चाइना क्या करेंगे, थोड़ा सा पीछे चला जाएगा, लेकिन पूरा पीछे नहीं जाएगा। अगर पांच किलोमीटर आगे आया था तो सिर्फ ढाई किलोमीटर पीछे जाएगा। तो ये चाइना की टेक्निक है। तीसरा फैक्टर, अभी जो यूक्रेन क्राइसिस हुए ना, इससे एक बात पता लग गई कि अगर न्यूक्लियर वेपन वाला देश अटैक करता है ना किसी दूसरे देश पे, जैसे रशिया के पास न्यूक्लियर वेपन है और रशिया ने अटैक किया यूक्रेन के ऊपर, तो ना मेजर कंट्रीज बीच में नहीं आते। यूएस, यूके, फ्रांस, जर्मनी बीच में आए रशिया यूक्रेन वार में? नहीं आए। क्यों नहीं आए? उन्हें डर लगता है बीच में आएँगे तो रशिया के साथ न्यूक्लियर वार स्टार्ट हो जाएगा।
अगर रशिया के पास न्यूक्लियर वेपन ना होते ना, अभी तक तो वेस्टर्न कंट्रीज़ कब का बीच में इंटरवेंशन कर चुके होते। तो ये तीन फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से अब इंडिया और जापान को अपनी न्यूक्लियर पॉलिसी में बदलाव लाने की आवश्यकता है। इंडिया के पास न्यूक्लियर वेपन्स हैं, जापान यूएस के न्यूक्लियर अम्ब्रेला पर डिपेंड करता है। खुद के नहीं है, लेकिन यूएस के साथ एग्रीमेंट है कि ज़रूरत पड़ने पर आप दोगे। वैसे देखो, जापान बहुत ज़्यादा पावरफुल देश है। जापान न्यूक्लियर वेपन्स का निर्माण सिर्फ़ इसलिए नहीं कर रहा है क्योंकि उनके लिए ना ये एक इमोशनल मुद्दा है। सिर्फ़ एक ही बार वर्ल्ड में न्यूक्लियर वेपन्स का इस्तेमाल हुआ है। यूएस ने गिराए थे सेकेंड वर्ल्ड वार के दौरान जापान की दो सिटीज़ हिरोशिमा और नागासाकी पर। उनके लिए टेक्निक दिक्कत नहीं है, जैसे ईरान तो डेवलप कर रहा है, ईरान को डेवलप मतलब उनसे मुश्किल से हो रहा है, दिक्कत आ रही है उनको करने में। हो सकता है टेक्निक अब हो, लेकिन सोच के देखिए जापान जैसा देश अगर न्यूक्लियर वेपन्स का निर्माण करना चाहे ना, रातों रात कर ले, मतलब पलक झपकते ही न्यूक्लियर वेपन्स का वो निर्माण कर ले, इतने अच्छे अच्छे साइंटिस्ट वहाँ पे मौजूद हैं। तो अब दिक्कत यही है, दोनों देश इंडिया और जापान दोनों ना मोरल एंगल से ज़्यादा सोच रहे हैं। पहले इंडिया की बात करते हैं। जैसे ही देखो इंडिया ने उन्नीस सौ अट्ठानवे में ना न्यूक्लियर वेपन्स का निर्माण किया, एक्सपेरिमेंट किया पोखरण में, इंडिया ने बड़े बड़े दावे कर दिए अपने आप को मोरल साबित करने के लिए। हम पहले न्यूक्लियर वेपन्स का इस्तेमाल नहीं करेंगे, नो फ़र्स्ट यूज़ की हमारी पॉलिसी है, हम जितने हमने न्यूक्लियर वेपन्स का निर्माण कर लिया कर लिया, बस अब हम हमारे प्रोग्राम को सस्पेंड करते हैं, हम और ज़्यादा न्यूक्लियर वेपन्स का निर्माण नहीं करेंगे। अरे इतना मोरल क्यों होना भाई? आपका जो पड़ोसी देश है चाइना इतना ज़्यादा एग्रेसिव है, वो अपने न्यूक्लियर वेपन्स को मॉडर्नाइज कर रहा है, एक्सपेंड कर रहा है, तो आप क्यों ढीले डाले बैठे हो? आप भी बोलो ना दुनिया को, अगर चाइना करेगा तो हम भी करेंगे। उसी प्रकार से जापान, जापान के लिए न्यूक्लियर वेपन्स एक इमोशनल इशू है। जैसे ही चाइना ज़्यादा एग्रेसिव हो रहा है ना, तो जापान के वो प्रधानमंत्री जिनकी डेथ हो चुकी है, शिंजो आबे, वो तो देखो एग्रेसिव थे, वो बोलते थे कि अब जापान को भी अपनी न्यूक्लियर पॉलिसी में बदलाव लाना चाहिए। लेकिन जैसा मैंने कहा, जनता वहां पे थोड़ी इमोशनल है, उनकी बात को माना नहीं गया। और अब जो प्राइम मिनिस्टर है ना किशिदा, वो तो उसी शहर से आते हैं जहां पर न्यूक्लियर वेपन गिराया गया था। वो और भी ज़्यादा इमोशनल हैं, वो कहते हैं हम चाइना का सामना करेंगे दूसरे तरीकों से, न्यूक्लियर वेपन्स हम नहीं डेवलप करेंगे खुद से, हमारा एग्रीमेंट है यूएसए के साथ, इतना ही बहुत है। लेकिन बात वही है कि चाइना जब देखो इतना बुली कर रहा है, अपनी पावर को स्ट्रोंग कर रहा है, तो इन दोनों देशों को, जापान को भी इंडिया को भी, ज़्यादा मोरल मोरल नहीं खेलना चाहिए। अगर आप ज़्यादा ही मोरल रहोगे आप अपना नुकसान कर बैठोगे। मुझे ना वो बात याद आती है, जैसे हमारे जो राजा थे ना काफ़ी बार, जैसे पृथ्वीराज चौहान थे, मोहम्मद गोरी का अटैक हुआ, पहली बार, पहली लड़ाई में वो हार गए थे मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान जीते थे, लेकिन माफ़ कर दिया कि जाओ हम तुम्हें माफ़ करते हैं। उसके बाद दूसरी लड़ाई में क्या हुआ, इतिहास आपको पता है। तो आज का जो युग है ना, वो देखो मैकियावेली के आइडियाज़ को मानने वाला युग है। मैकियावेली क्या बोलते हैं? इंटरनेशनल रिलेशंस में एथिक्स, मोरल्स ये कुछ नहीं होता, सिर्फ और सिर्फ एक चीज मैटर करती है, वो है नेशनल इंटरेस्ट। समझ गए? तो राइटर ना लास्ट में एक और अच्छा सजेशन देते हैं। जैसे देखो आपको याद होगा अभी ना एक एग्रीमेंट साइन हुआ था ओकस तीन देशों के बीच में, यूएसए, यूके और ऑस्ट्रेलिया। इस एग्रीमेंट के तहत यूएसए ऑस्ट्रेलिया की हेल्प करेगा न्यूक्लियर सबमरीन्स प्राप्त करने में। तो राइटर कहते हैं इसी प्रकार का एग्रीमेंट ना तीन देशों के बीच में साइन हो सकता है, यूएसए, फ्रांस, इंडिया। यूएसए बीच में मदद करेगा फ्रांस की और फ्रांस इंडिया को ना सबमरीन्स प्रोवाइड करेगा। कौन सी? एसएसबीएन यानी बैलिस्टिक मिसाइल कैरिंग सबमरीन और एसएसएन यानी न्यूक्लियर अटैक सबमरीन। ये एग्रीमेंट तीन देशों के बीच में हो, यूएसए, फ्रांस, इंडिया। यूएसए बीच में मदद करे फ्रांस की और फ्रांस ये सबमरीन इंडिया को प्रोवाइड करे। ये एग्रीमेंट ना ओकस से भी ज्यादा मजबूत होगा क्योंकि ओकस में तीन देश हैं, यूएस, यूके और ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया के पास न्यूक्लियर वेपन्स नहीं है, लेकिन इस एग्रीमेंट में जिसका नाम हो सकता है इनफ्रूस, इंडिया, फ्रांस और यूएस, इसमें तो तीनों देश ऐसे हैं जिनके पास न्यूक्लियर वेपन्स हैं। और जापान को भी अपनी ना न्यूक्लियर पॉलिसी को रिकंसिडर करना चाहिए चाइना का मुकाबला करने के लिए। वक्त अब आ गया है। ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया, चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल सिविल सोसाइटी से संबंधित है। राइटर आरोप लगाते हैं सरकार के ऊपर कि सरकार सिविल सोसाइटी को डिस्ट्रॉय करने की कोशिश कर रही है। तो इस आर्टिकल के जो पॉइंट्स हैं ना, वो आप लिख सकते हो। मान लीजिए यूपीएससी क्वेश्चन पूछती है सिविल सोसाइटी के सामने आज के समय में कौन से चैलेंजेस हैं, तो वहाँ पे इस आर्टिकल के पॉइंट्स को लिखा जा सकता है। जैसे सबसे पहले national security adviser Ajit Doval की बात की जाती है कि पिछले साल जब आईपीएस की ट्रेनिंग खत्म हुई थी ना, उस दिन उन्होंने एक स्पीच दी थी और ट्रेनीज को संबोधित करते हुए कहा था, सिविल सोसाइटी आज के समय में वार का एक नया फ्रंटियर है।
देखो, सरकार का तर्क ये है कि ये जो सिविल सोसाइटी है ना, पहले तो मैं आपको सिविल सोसाइटी बताता हूँ क्या है। एक तो देखो फैमिली होता है, फैमिली में हस्बैंड वाइफ माता पिता ये सब होते हैं। एक सरकार है, सरकार में ये लोग होते हैं ब्यूरोक्रेट्स या फिर मिनिस्टर्स। उसके बीच में, इन दोनों के बीच में, फैमिली और सरकार के बीच में जितनी भी एसोसिएशंस है ना, एनजीओ है, कोई प्रेशर ग्रुप है, ट्रस्ट है, कुछ भी है, सब कुछ सिविल सोसाइटी है। आप मान लीजिए यूपीएससी एस्पायरेंट्स मिलके एक एसोसिएशन बनाओ ताकि यूपीएससी से डिमांड कर सको कि भैया रिफॉर्म्स आने चाहिए, तो वो भी एक सिविल सोसाइटी होगी। समझ गए? तो सरकार का तर्क पता क्या है, ये कई एनजीओज वगैरह है ना, ये दूसरे देशों के आदेश पर काम करते हैं, जैसे यूके गवर्नमेंट के आदेश पर, यूएसए के आदेश पर, वहाँ से इनको फंडिंग मिलती है, या फिर वो लोग जो इंडिया के अगेंस्ट हैं उनसे उनको फंडिंग मिलती है और वो देश के अगेंस्ट काम करते हैं। मैं आपको सिंपल भाषा में बोलूं आप समझ जाओगे। सरकार को ये लगता है कि बहुत सारे एनजीओज, उनका मेन मकसद ही ये है कि हमारी सरकार की बेइज्जती करना। वो जानबूझ के ना आधे अधूरे फैक्ट्स जनता के सामने रखते हैं ताकि सरकार की किरकिरी हो, ताकि देश कमजोर हो। ये तर्क किसका है? ये सरकार का तर्क है। जैसे एक रिपोर्ट आई थी कि एनजीओज ना देश की डेवलपमेंट पर विपरीत असर डालते हैं। जैसे आईबी की एक रिपोर्ट थी कि इस इस टाइम पीरियड के बीच में एनजीओज की वजह से देश की जो इकोनॉमिक ग्रोथ रेट है ना वो तीन से चार परसेंट प्रभावित हुई है। कई बार होता क्या है, एनजीओज कैसे काम करते हैं, मैं आपको एग्जांपल की सहायता से बताता हूं। एक रिपोर्ट में ये सामने आया था, जैसे यू ऑस्ट्रेलिया और इंडिया का ना यूरेनियम को लेके एक एग्रीमेंट साइन होने वाला था। अब ना ऑस्ट्रेलिया के आदेश पर ये चीजें कभी बाहर नहीं आती, रिपोर्ट में सामने आती हैं। कभी ऑस्ट्रेलिया इस चीज को मानेगा नहीं, लेकिन ऑस्ट्रेलिया से पैसे मिले, एक एनजीओ ने ना विरोध करना स्टार्ट कर दिया कोल माइनिंग साइट पे जानबूझ के, ताकि वहाँ पे कोल की माइनिंग बंद हो जाए। कोल की माइनिंग बंद हो जाएगी तो सरकार पे प्रेशर पड़ेगा, सरकार जल्दी यूरेनियम एग्रीमेंट साइन करेगी। तो इस प्रकार से ये खेल चलता है कि एनजीओ का इस्तेमाल किया जाता है कुछ देशों के द्वारा अपने स्वार्थ को साधने के लिए। जैसे यूएसए पर आरोप लगता था पहले कि यूएसए की जो फोर्ड फाउंडेशन है ना, उस फाउंडेशन के थ्रू यूएसए दूसरे देशों की पॉलिटिक्स में इंटरफेयर करता है, इंडिया में भी उन्होंने किया। तो ये हमने सरकार का पक्ष जान लिया, अब राइटर का पक्ष जानते हैं। राइटर का पक्ष ये है कि सरकार ना अपने कुछ एक्ट्स का मिसयूज करके, कुछ कानूनों का मिसयूज करके सिविल सोसाइटी को ना दबाने का प्रयास कर रही है। जैसे foreign contribution regulation act, FCRA, PMLA, prevention of money laundering act. Money laundering मतलब ब्लैक मनी को व्हाइट मनी में कन्वर्ट करना।
UAPA unlawful activities prevention act इनका दुरुपयोग सरकार कर रही है। जैसे पहले एग्जांपल दिया जाता है एफसीआरए का। इंडियन एनजीओ का ना, अगर बाहर से दूसरे देशों से मदद लेनी है ना तो उनको सरकार से एफसीआरए क्लियरेंस लेना ज़रूरी है। तभी वो फॉरेन से फंड्स प्राप्त कर सकते हैं डेवलपमेंट वर्क के लिए। इस एक्ट को अमेंड किया गया था 2010 में यूपीए की सरकार के द्वारा और अमेंडमेंट की सहायता से स्टेट को पावर दी गई थी काफ़ी ज़्यादा एनजीओ से डील करने के लिए। एनजीओ को इसके बाद हर पाँच साल बाद अपने लाइसेंस को रिन्यू करवाना था। बहुत सारे कैंसिलेशंस हुए एफसीआरए के नाम पर 2010 से लेकर 2020 के बीच में। जैसे देखो, अगर यूपीए के समय 2011 से 14 के बीच में ऑलमोस्ट 4000 एनजीओ के रजिस्ट्रेशन कैंसिल हुए थे तो जब बीजेपी की सरकार आई 2015 से लेकर 2022 के बीच में सोलह एनजीओ के रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गए। और देखो, आंकड़ा और भी ज़्यादा पजलिंग इसलिए है 2020 में रजिस्ट्रेशन कैंसिल नहीं हुए थे। ज़्यादातर जो रजिस्ट्रेशन कैंसिल हुए वो 2015 से लेकर 2019 के बीच में हुए, सिर्फ़ तीन चार सालों के अंदर अंदर। बाद में तो 2020 में और ज़्यादा कड़े कर दिए गए एफसीआरए संबंधित नॉर्म्स। पहला अमेंडमेंट 2010 में आया, उसके बाद 2020 में आया। 2020 में तो नॉर्म्स और भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बना दिए गए। जैसे देखो, अब एनजीओ के ऊपर ये रिस्ट्रिक्शन है, वो एक लेवल से ज़्यादा अपनी एडमिनिस्ट्रेटिव कॉस्ट पर नहीं खर्च कर सकते। एडमिनिस्ट्रेटिव कॉस्ट जैसे फर्नीचर वगैरह का खर्चा है, सैलरीज का खर्चा है, इस पर ज़्यादा नहीं कर सकते हैं। उनको ना अपने फॉरेन अकाउंट्स जो है ना एसबीआई की एक ब्रांच जो न्यू दिल्ली पार्लियामेंट स्ट्रीट में है, यहाँ से ऑपरेट करने हैं। तो अब सरकार के द्वारा और भी ज़्यादा आसान हो गया इन अकाउंट्स को मॉनिटर करना। राइटर कहते हैं, देखो, कोविड के दौरान इन एनजीओ ने काफ़ी अच्छा काम किया, लेकिन सरकार इनको दबाने का प्रयास कर रही है। इवन देखो, वो एनजीओ जो डोमेस्टिक फंड्स के साथ काम करते हैं ना, उनको भी सरकार ने नहीं छोड़ा है। सरकार ने कहा है, ऐसे एनजीओ का जो टैक्स फ्री स्टेटस है ना, उसको रिन्यूड किया जाएगा हर पाँच साल में एक बार। अब देखो, सरकार की तरफ़ से ग्रांट आती नहीं है, जबकि दूसरी कंपनी से ग्रांट आती है, उस पर भी सरकार इतनी रिस्ट्रिक्शंस लगा रही है तो एक प्रकार से सरकार ना सिविल सोसाइटी को समाप्त करने की कोशिश कर रही है। ऑक्सफैम का लाइसेंस रिन्यू नहीं किया गया, जबकि ऑक्सफैम जो एनजीओ है ना अच्छे अच्छे रिपोर्ट पब्लिश करता था माइग्रेंट लेबरर की दशा के बारे में, हमारे देश में गरीब लोगों का क्या हुआ महामारी के दौरान उनकी कंडीशंस के बारे में, उन रिपोर्ट्स को वर्ल्ड वाइड अटेंशन भी मिली, लेकिन ऑक्सफैम का लाइसेंस नहीं रिन्यू किया गया सरकार के द्वारा। और भी एनजीओज हैं जैसे कॉमनवेल्थ ह्यूमन राइट्स इनिशिएटिव, पहले इनको, इनके एफसीआरए अप्रूवल को सस्पेंड कर दिया गया, उसके बाद में तो इनके लाइसेंस को ही कैंसिल कर दिया गया इस साल के शुरुआत में। और दूसरी ह्यूमन राइट्स ओरिएंटेड ऑर्गेनाइजेशंस जैसे इंसाफ, पीपल वॉच, इनको भी एफसीआरए की परमिशन नहीं दी गई। लास्ट में prevention of money laundering act का इस्तेमाल किया गया कुछ एनजीओज को, कुछ एनजीओज के ऊपर अटैक करने के लिए, जैसे एमनेस्टी इंटरनेशनल। ईडी ने काफ़ी केस दर्ज किए एमनेस्टी इंटरनेशनल के अधिकारियों के ऊपर। तो ये सारे एग्जाम्पल्स हैं जो आप लिख सकते हो, जो आरोप राइटर लगा रहे हैं उसके बारे में। उसके बाद में तो सोनिया गांधी, राहुल गांधी, इनके खिलाफ केस चल रहे हैं, उनके बारे में लिखा जाता है, ये तो फिर पॉलिटिक्स आ जाती है। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो हमने ड्रा किए इस आर्टिकल से। हमारी आज की इस डिस्कशन में इतना ही है। तीन इश्यूज आज हमने डिटेल से डिस्कस किए। Thank you, thank you very much for discussion.